सो वेलकम फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Daily News Affairs की सीरीज में। फ्रेंड्स, बेसिक नॉलेज के साथ साथ अगर आप किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज की अपडेट क्या है। दोस्तों, नेपाल से लगभग 6 करोड़ साल पुरानी शिलाएं, जिनको शालिग्राम शिलाएं कहा जाता है, ये पूरे 373 किलोमीटर की यात्रा साथ ही 7 दिन के सफर के पश्चात फाइनली अयोध्या पहुंच चुकी है। देखिए, ये काफी चर्चा का विषय बना हुआ है। इन्हीं शालिग्राम पत्थर से भगवान श्री राम और माता सीता की मूर्तियां बनाई जाएगी। देखिए, यहाँ पे एक सवाल उठता है कि जो शालिग्राम पत्थर है फ्रेंड्स, इनसे भगवान की मूर्तियां बनाए जाने का जो विचार ये सबसे पहले किसके दिमाग में आया था? तो फ्रेंड्स, नेपाल के जो पूर्व उप प्रधानमंत्री है जिनका नाम है विमलेंद्र निधि, उन्होंने बताया था कि नेपाल के जानकी मंदिर के महंत यानी कि वहां के जो पुजारी है श्री तपेश्वर दास, उनकी मंशा से सारा काम हो रहा है। फ्रेंड्स, उन्होंने ही विचार दिया था सबसे पहले कि भगवान राम और माता सीता की जो मूर्तियां हैं वो इन शिलाओं से बनाई जाए। देखिए, इन शिलाओं के अलावा ओडिशा और कर्नाटक से भी अयोध्या में कुछ शिलाएं लाई जा रही है। इन सभी का तुलनात्मक अध्ययन वहां पे जो मूर्तिकार हैं उन सभी जो जितने भी शिलाएं हैं फ्रेंड्स, इनका तुलनात्मक अध्ययन करेंगे और उनके बाद इनकी मूर्तियां बनाई जाएगी। साथियों, पिछले एक साल से इन शिलाओं को इंडिया लाने के लिए श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट साथ ही विश्व हिंदू परिषद इसका प्रयास कर रहे थे। ठीक है, पिछले एक वर्ष से इन शिलाओं को नेपाल से इंडिया लाने के लिए प्रयास जारी था। इन पत्थरों को नेपाल के जनकपुर में स्थित काली नदी से लाया गया है। तो देखिए, ये कुछ पॉइंट थे जिनको आपको याद रखना है। ये जो शालिग्राम शिलाएं हैं नेपाल के जनकपुर में स्थित जो काली नदी है, ठीक है, नेपाल के जनकपुर में फ्रेंड्स काली नदी बहती है, वहां से इन पत्थरों को लाया गया है। ये जो पत्थर थे फ्रेंड्स, इनको 26 जनवरी के दिन ही नेपाल से रवाना कर दिया गया था और इनको लगभग 7 दिन लगे इंडिया आने में। ये 2 फरवरी को फाइनली इंडिया पहुंचे। दोस्तों, ये जो शिलाएं है, ये जो पत्थर है, इसमें से एक का वजन है 26 टन और दूसरी जो शिला है उसका कुल वजन है 14 टन। विशेषज्ञों की अगर माने तो ये पत्थर 1000 साल तक सुरक्षित रहने वाले पत्थर हैं। साथ ही फ्रेंड्स, जो ट्रस्ट है उसने भी यही दावा किया है कि रामलला का जो मंदिर है वो इन पत्थरों से यानी कि जो शालिग्राम शिलाएं हैं इनसे 1000 वर्ष तक विपरीत परिस्थितियों में भी सुरक्षित रहेगा। तो देखिए, ये जो शालिग्राम शिला से संबंधित कुछ बेसिक अपडेट थी, आई होप आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। देखिए, इसकी जो अगली अपडेट है, जो अगली चर्चित न्यूज है फ्रेंड्स, वो क्या है कि भारत ने अब्दुल रहमान मक्की को वैश्विक आतंकी घोषित करने वाले निर्णय को स्वीकार कर लिया। देखिए, इंडिया और अमेरिका ने तो पहले ही मक्की को आतंकवादी घोषित कर लिया था, लेकिन संयुक्त राष्ट्र ने इसको हाल में वैश्विक आतंकी घोषित किया और इंडिया ने भी उसके निर्णय को एक्सेप्ट कर लिया है। फ्रेंड्स, मक्की का पूरा नाम है अब्दुल रहमान मक्की, जो कि एक पाकिस्तानी नागरिक है। इसका संबंध लश्कर ए तैयबा साथ ही जमात उद दावा जैसे आतंकी संगठनों से रहा है। इसका वास्ता किससे रहा है फ्रेंड्स? लश्कर ए तैयबा और जमात उद दावा ऐसे आतंकी संगठनों से इसका संबंध रहा है। ये मुंबई हमले के मास्टरमाइंड आतंकी हाफिज सईद का रिश्तेदार है, उसका साला है। मुंबई हमले का जो मास्टरमाइंड था, 26/11 जो मुंबई हमला था फ्रेंड्स, उसके मास्टरमाइंड हाफिज सईद का ये साला है। फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र ने मक्की को वैश्विक आतंकवादी घोषित कर दिया था। इंडिया ने भी इसको पहले ही आतंकवादी घोषित कर दिया था, लेकिन इंडिया ने हाल ही में संयुक्त राष्ट्र के जो वैश्विक आतंकवादी घोषित करने का निर्णय था उसमें हाल ही में अपनी सहमति व्यक्त की है, जिससे अब्दुल रहमान मक्की ये इंडिया में भी पूरी तरीके से प्रतिबंधित हो चुका है और जो संयुक्त राष्ट्र के नियम इस पर लागू होंगे, ठीक है, वो सारे नियम इसको इंडिया में भी लागू होंगे। फ्रेंड्स, अगर कोई वैश्विक आतंकी घोषित होता है, ठीक है, अगर संयुक्त राष्ट्र किसी को भी वैश्विक आतंकवादी घोषित करता है तो उसके बाद अपराधी की सभी सदस्य देशों से संपत्ति जब्त कर ली जाती है, उसकी घूमने फिरने की आज़ादी समाप्त हो जाती है, उसकी यात्राओं पर प्रतिबंध लग जाता है, साथ ही वह किसी भी प्रकार का कोई लाइसेंस या हथियार भी नहीं रख पाता है। साथियों, अब्दुल रहमान मक्की जो है, इसने इंडिया में भी विशेष रूप से जम्मू कश्मीर में हिंसा भड़काई, साथ ही वहां पे हमलों की योजना बनाना, आतंकी गिरोह के लिए धन जुटाना या वहां के जो लड़के थे उनको कट्टरपंथी आतंकवादी बनाना, ऐसी योजनाओं में ये हमेशा शामिल रहता है। तो इसको हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने वैश्विक आतंकी घोषित कर दिया, इंडिया ने भी इसमें अपनी सहमति व्यक्त कर दी है। सो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, ठीक है। आज के DNA Session में जो हमने दो अपडेट देखी, आई होप आपको पसंद आई होगी, ठीक है। आगे आने वाले वीडियो में हम और भी अपडेट देखेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर लीजिए, चैनल पर पहली बार विजिट किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर जरूर कीजिएगा। Wish you all the very best, thank you so much.